तो नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों jharkhand gk के लिए यहाँ पर बहुत ही बढ़िया सेशन हर रोज़ देखिए तीन बजे चल रहा है। आप लोग सभी कोई तीन बजे दोस्तों आप लोग पास नोटिफिकेशन पहुँचे ना पहुँचे, यूट्यूब में सर्च कीजिए दोस्तों job information और दोस्तों चैनल में एंट्री कीजिए और देखिए आप लोग को जो है ये सेशन आप लोग को देखिए मिल जाएगा, ठीक है। तो ज़रूर से ज़रूर दोस्तों देखिए तीन बजे आप लोग को हिस्सा लेना है हर रोज़ और यहाँ पर देखिए टेस्ट लगाना है। सो कुल मिलाकर देखिए पचास क्वेश्चन हर रोज़ देखिए आप लोग को जो है jharkhand gk का टेस्ट लगाना है। झारखंड के किसी भी एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सेशन चल रहा है। जरूर से जरूर दोस्तों यहाँ पर टेस्ट लगाएँ, बहुत ही बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन है। देखिए निम्नलिखित में से देखिए कौन सी जो है जाति झारखंड में अनुसूचित जाति के रूप में जो है अधिसूचित नहीं है। देखिए क्वेश्चन ऑप्शन दिया हुआ है बंतर, चमार, धानक, कंजर। तो दोस्तों देखिए इसका आप लोग का सही आंसर क्या हो जाएगा। देखिए सबका आंसर आना चाहिए। इसका सही आंसर होगा देखिए सी नंबर, जो कि धानक देखिए आप लोग का जो है राइट आंसर होगा, ठीक है। निम्नलिखित में कौन सी जाति जो है झारखंड में जो है अनुसूचित जाति के रूप में अधिसूचित जाति नहीं है, तो देखिए धानक देखिए आप लोग का जो है इसमें सही आंसर होगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार देखिए झारखंड राज्य का लिंग अनुपात आपको बताना है। दो हज़ार ग्यारह जनगणना के अनुसार झारखंड राज्य का देखिए लिंग अनुपात आपको बताना है। इसका सही आंसर होगा सी नंबर, ध्यान रखिएगा दोस्तों सी नंबर। और उन्नीस सौ नौ सौ इकसठ देखिए आप लोग का जो है इसमें सॉरी नौ सौ अड़तालीस देखिए इसका जो है सही आंसर होगा सी नंबर दोस्तों, यानी नौ सौ अड़तालीस देखिए आप लोग का जो इसमें सही आंसर होगा, ठीक है। दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनुसार जो है राज्य का देखिए लिंग अनुपात जो है नौ सौ अड़तालीस देखिए इसमें जो आप लोग का सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन यहाँ पर देखिए हमारी योजना हमारा विकास के संदर्भ में निम्न में से देखिए क्या सत्य नहीं है आपको बताना है। हमारी योजना हमारा विकास के संदर्भ में निम्न में से देखिए क्या सत्य नहीं है। ऑप्शन दिया हुआ है यह संसाधनों एवं मानव श्रम के एकत्रीकरण पर आधारित है, यह देखिए ग्राम पंचायत के विकास से संबंधित है। ऑप्शन सी है देखिए पंचायत योजना टीम का टीम इसका जो है हिस्सा है। ऑप्शन डी है देखिए यह ग्राम पंचायत विकास योजना के जो है अंतर्गत नहीं है। तो दोस्तों हमारा यो, हमारी योजना हमारा विकास के संदर्भ में कौन सत्य नहीं है आपको बताना है। इसका सही आंसर होगा डी नंबर, ध्यान रखिएगा, जो कि दोस्तों देखिए यह ग्राम जो है यह ग्राम पंचायत विकास योजना के अंतर्गत जो है नहीं है, ठीक है। अगले क्वेश्चन यहाँ पर देखिए निम्न निम्नलिखित में से देखिए कौन सी जो है एक झारखंड की योजना आम के पौधारोपण से संबंधित है, ठीक है। निम्नलिखित में कौन सी जो है एक झारखंड की योजना आम के पौधारोपण से संबंधित है आपको बताना है। बिरसा मुंडा बागवानी योजना, जयपाल सिंह मुंडा बागवानी योजना, सिद्धू कानू बागवानी योजना, आम से संबंधित आम से आमदनी योजना। तो दोस्तों देखिए इसका आप लोगों का सही आंसर क्या हो जाएगा, और यहाँ पर देखिए इसका सही आंसर होगा ए नंबर, जो कि बिरसा मुंडा बागवानी योजना देखिए आप लोगों का जो है सही आंसर होगा, ठीक है। बिरसा मुंडा बागवानी योजना इसका जो है राइट आंसर होगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से देखिए कौन सी जो है परियोजना झारखंड की एक विश्व बैंक परियोजना सॉरी विश्व बैंक पोषित योजना है, ठीक है। निम्नलिखित में से देखिए कौन सी परियोजना जो है झारखंड में झारखंड में एक विश्व बैंक पोषित योजना है, आपको बताना है। मुख्यमंत्री ग्राम सेतु योजना, जोहार, पीएमजेएसवाई, स्वच्छ जलधारा। इसका सही आंसर होगा दोस्तों ध्यान रखिएगा बी नंबर, जो कि जोहार देखिए आप लोग का जो इसमें राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में देखिए कौन सी जो है परियोजना झारखंड की एक विश्व बैंक पोषित योजना है, तो जोहार देखिए आप लोग का जो है राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, 2011 के जनगणना के अनुसार झारखंड में संथाल एवं मुंडा जनजाति का अनुपात आप लोग को जो है कुल जनजा जनजातीय जनसंख्या के अनुसार आपको जो है बताना है, ठीक है। 2011 के जनगणना के अनुसार झारखंड में संथाल एवं मुंडा जनजाति का अनुपात कुल जनजातीय जनसंख्या के अनुसार कितना है आपको बताना है। इसका सही आंसर होगा दोस्तों ध्यान रखिएगा बी नंबर, जो कि फोर्टीन देखिए थर्टी फोर अनुपात फिफ्टीन देखिए इसका जो है सही आंसर होगा, थर्टी फोर रेशियो फिफ्टीन इसका जो है आप लोग का राइट आंसर होगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन देखिए, बिरसा आवास योजना के अंतर्गत जो है अधिकतम कितनी रकम पीवीटीजी को देखिए सौ प्रतिशत सहायता के रूप में मिलता है। बिरसा आवास योजना के अंतर्गत अधिकतम कितनी रकम पीवीटीजी को जो है सौ प्रतिशत सहायता के रूप में मिलता है। इसका सही आंसर क्या होगा सो डी नंबर, जो कि देखिए एक लाख इकतीस हज़ार पाँच सौ रुपये देखिए इसका जो है आप लोग का राइट आंसर होगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन यहाँ पर बढ़ते हैं, देखिए राज्य विधवा सम्मान पेंशन योजना, ठीक है, आर भी एस पी वाई के अंतर्गत कुल कितनी रकम दी जाती है। देखिए इसका सही आंसर क्या होगा, देखिए ए नंबर, जो कि छः सौ रुपये प्रति माह देखिए था, अब इसको जो है बढ़ा करके दोस्तों एक हज़ार रुपये कर दिया गया है, आपको पता होना चाहिए, जिसके बारे में हम हम आप लोगों को जो है ऑलरेडी अपडेट कर चुके थे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए 600 से बढ़ा करके जो है अब अब जो है इसको एक हज़ार रुपये कर दिया गया है, ठीक है। तो राज्य विधवा सम्मान पेंशन योजना के अंतर्गत जो है मतलब पहले जो है छः सौ रुपया दिया जाता था, ठीक है, अब जो है इसको जो है एक हज़ार रुपये कर दिया गया है। आइए दोस्तों अगले क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, 2018 के स्वच्छ सर्वेक्षण के अनुसार झारखंड को देखिए भारत में डैश स्थान मिला है। 2018 के देखिए, ठीक है, 2018 के स्वच्छ सर्वेक्षण के अनुसार झारखंड को जो है कितना स्थान मिला है आपको बताना है। देखिए इसका सही आंसर होगा आप लोग का देखिए ए नंबर, जो कि प्रथम आप लोग देखिए इसका जो है राइट आंसर होगा। 2018 में स्वच्छ सर्वेक्षण के अनुसार जो है भारत को जो है प्रथम स्थान मिला था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, सॉरी अनुसार झारखंड को जो है भारत में प्रथम स्थान मिला था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से देखिए कौन जो है S A T H E E परियोजना का हिस्सा नहीं है, ठीक है, आपको बताना है एस ए टी एच, ठीक है, ई परियोजना का जो है हिस्सा नहीं है, आपको बताना है कौन सा है ऐसा।
देखिए इसका सही आंसर होगा आप लोग का डी, जो कि देखिए ज्ञान सेतु आप लोग का जो है इसमें राइट आंसर होगा, ठीक है। निम्नलिखित में से देखिए कौन सा जो है, कौन जो है S A T H E परियोजना का हिस्सा नहीं है, तो देखिए ज्ञान सेतु आप लोग का जो इसमें सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए डी I S E की जो है 2017-2018 की रिपोर्ट के अनुसार झारखंड के देखिए किस जिले में जो है ग्रॉस इनरोलमेंट अनु, अनुपात यानी जी ई आर सर्वाधिक है, ठीक है। देखिए बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, डी I S E 2017-18 के रिपोर्ट के अनुसार जो है झारखंड के किस जिले में ग्रॉस इनरोलमेंट अनुपात यानी जी ई आर सर्वाधिक है। तो दोस्तों देखिए इसका आप लोग का सही आंसर होगा देखिए ए नंबर, जो कि चतरा देखिए आप लोग का जो इसमें राइट आंसर होगा, ठीक है। देखिए दोस्तों किस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है आप लोग का एग्जाम्स में, तो इस टाइप का क्वेश्चन आप लोग जो है कवर करके जरूर जाएं, ठीक है। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन है J H A R N E T का उपयोग देखिए आप लोग को जो है बताना है, ठीक है। यहाँ देखिए J H A R N E T का उपयोग बताना है, इसमें आप लोग का क्या उपयोग है दोस्तों इस क्वेश्चन का देखिए आप लोग को सही आंसर देना है। देखिए इसका सही आंसर होगा सी नंबर, जो कि सरकारी कार्यालयों में बंद इंटरनेट देखिए आप लोग का बंद इंटरनेट से जोड़ने के लिए जो है इसका सही आंसर होगा, ठीक है। J H A R N E T यानी झार नेट का उपयोग देखिए आप लोग को बताना है सरकारी कार्यालयों में बंद इंटरनेट से जो है जोड़ने के लिए, ठीक है। अगले क्वेश्चन यहाँ पर देखिए झारखंड संपूर्ण बिजली आच्छादन योजना संबंधित आपको बताना है इसका सही आंसर। देखिए सो इसका सही आंसर क्या होगा, और बी नंबर इसका देखिए सही आंसर होगा ग्रामीण विद्युतीकरण से देखिए इसका जो है सही आंसर होगा। झारखंड संपूर्ण बिजली आच्छादन योजना संबंधित है ग्रामीण विद्युतीकरण से। अगले क्वेश्चन देखिए पीवीटीजी डाकिया योजना संबंधित है, आपको बताना है पीवीटीजी डाकिया योजना संबंधित किससे, आपको देखिए बताना है। तो दोस्तों देखिए आप लोग का इसमें सही आंसर क्या हो जाएगा, पीवीटीजी जो है डाकिया योजना संबंधित किससे है। देखिए इसका सही आंसर होगा बी नंबर, जो कि पीवीटीजी को जो है खाद्यान्न उपलब्ध कराने से जो है आप लोग का जिसमें राइट आंसर होगा, ठीक है, बी नंबर। आइए दोस्तों अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए झारखंड में गरीबों को देखिए केवल डैश रुपए में एक बार का जो है भोजन मुख्यमंत्री दाल भात योजना के तहत दिया जाता है, ठीक है। तो कितने रुपए में देखिए आप लोग को दिया जाता है, तो इसका आंसर देना है, सबका आंसर आना चाहिए ये। देखिए बिल्कुल दोस्तों पाँच रुपये देखिए आप लोग का जो इसमें सही आंसर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए आहार झारखंड है, ठीक है। आहार झारखंड आपको बताना है क्या है, आहार जो है झारखंड है क्या है, एक ऑनलाइन पोर्टल है, एक सिनेमा है, एक सांस्कृतिक पोर्टल है, एक ऑफलाइन प्लेटफॉर्म है। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है सो इसका सही आंसर होगा, ध्यान रखिएगा एक ऑनलाइन पोर्टल इसमें जो आप लोग का राइट आंसर होगा, ठीक है। आहार जो है क्या है, एक ऑनलाइन पोर्टल है झारखंड में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए झारखंड हॉर्टिकल्चर जो कि इंटेंसिफिकेशन, ठीक है, Jharkhand horticulture intensification by micro drip irrigation परियोजना किस देश द्वारा जो है पोषित है।
देखिए इसका सही आंसर आप लोग का क्या होगा, जो कि सी नंबर आप लोग का देखिए सही आंसर होगा जापान, ठीक है। Jharkhand horticulture intensification by micro deep by micro drip irrigation परियोजना किस देश द्वारा जो है पोषित? तो देखिए जापान देखिए आप लोग का जो इसमें सही आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों देखिए अगला क्वेश्चन आप लोग का कुछ इस तरह देखिए संथालों के जनक देखिए कौन है आपको बताना है, ठीक है। संथालों के जनक कौन है, जो कि ऑप्शन दिया हुआ ताना भगत, बिरसा मुंडा, लुगुबुरु, इनमें से कोई नहीं। इसका देखिए सही आंसर होगा दोस्तों लुगुबुरु देखिए आप लोग का जो इसमें सही आंसर होगा, ठीक है। ध्यान रखिएगा संथालों के जो है जनक कौन है, तो लुगुबुरु दोस्तों इसका जो है राइट आंसर होगा। दोस्तों देखिए अगला क्वेश्चन है, बैद्यनाथ मंदिर जो है डैश ज्योतिर्लिंगों में एक है। इसका देखिए सही आंसर आप लोग का क्या होगा दोस्तों, देखिए ए नंबर जो कि बारह दोस्तों आप लोग का जो है राइट आंसर होगा, ठीक है। बैद्यनाथ मंदिर जो है बारह शिव ज्योतिर्लिंगों में से देखिए एक है, ठीक है। अगले क्वेश्चन यहाँ पर देखिए जतरा भगत छोटा नागपुर के किस आंदोलन के देखिए संस्थापक है? जतरा भगत छोटा नागपुर के किस आंदोलन के संस्थापक है? इसका सही आंसर क्या होना चाहिए? इसका देखिए आप लोग का सही आंसर होगा दोस्तों आप लोग का बी नंबर देखिए इसका जो है सही आंसर होगा ताना भगत आंदोलन आप लोग का जो इसमें राइट आंसर होगा, ठीक है। जात्रा भगत छोटा नागपुर के देखिए किस आंदोलन के संस्थापक है, तो देखिए ताना भगत आंदोलन इसमें जो है राइट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन देखिए आदित्यपुर औद्योगिक क्षेत्र जो एशिया के सबसे बड़े औद्योगिक क्षेत्र में से एक है वह डैश में स्थित है। इसका देखिए आप लोग का सही आंसर होगा क्या होना चाहिए, देखिए आदित्यपुरा औद्योगिक क्षेत्र जो एशिया के देखिए सबसे बड़े औद्योगिक क्षेत्र में से एक है वह डैश में स्थित है, आपको बताना है। तो दोस्तों देखिए सबका आंसर आना चाहिए इसका, और देखिए इसका सही आंसर होगा आप लोग का देखिए जमशेदपुर, ठीक है। ध्यान रखिएगा जमशेदपुर में देखिए आदित्यपुरा औद्योगिक क्षेत्र जो है आप लोग का स्थित है, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखिए कुछ इस तरह है, झारखंड जो है क्लस्टर ग्रेप्स के लेखक कौन है आपको बताना है, ठीक है। झारखंड क्लस्टर ग्रेप्स के लेखक कौन है, देखिए इसका सही आंसर होगा दोस्तों विक्टर दास, देखिए आप लोग का जो इसमें राइट आंसर होगा, ठीक है। झारखंड क्लस्टर ग्रेप्स के जो है लेखक कौन है, देखिए विक्टर दास इसमें जो है आप लोग का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए झारखंड राष्ट्र में देखिए खनिज के उत्पादन डैश का जो है प्रदान करता है, ठीक है। झारखंड राष्ट्र में खनिज के उत्पादन डैश का देखिए प्रदान करता है। इसका सही आंसर क्या होगा, देखिए इसका सही आंसर होगा दोस्तों सी नंबर, जो कि ध्यान रखिएगा फोर्टी प्रतिशत आप लोग का जो है इसमें राइट आंसर होगा, ठीक है। तो आप लोग को ये क्वेश्चन सबका आना चाहिए। झारखंड में जो है राष्ट्र राष्ट्र में खनिज का देखिए उत्पादन जो है फोर्टी प्रतिशत जो है प्रदान करता है। अगले क्वेश्चन देखिए इनमें से देखिए कौन सा जो है झारखंड का कला रूप है आपको बताना है। झारखंड का कौन जो है कला रूप है, इसका सही आंसर होगा दोस्तों तो ए नंबर जो कि जदोपटिया देखिए आप लोग का इसमें जो है राइट आंसर होगा, ठीक है। कला रूप जदोपटिया जो है कला रूप है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से देखिए कौन सा जो है झारखंड में वन्य जीव अभ्यारण्य नहीं है। देखिए इसका सही आंसर होगा दोस्तों ए नंबर जो कि पारसनाथ देखिए आप लोग का जो इसमें राइट आंसर होगा, जो कि वन्य जीव अभ्यारण्य नहीं है पारसनाथ, ठीक है। बाकी दोस्तों जो है आप लोग का वन्य जीव अभ्यारण्य है। अगले क्वेश्चन देखिए, झारखंड जो है भारत में डैश का उत्पादन करने वाला एकमात्र राज्य है। तो देखिए दोस्तों क्या इसका आंसर हो जाएगा आप लोगों का, देखिए आंसर देना है। तो देखिए इसका जो है सही आंसर होगा कोकिंग कोयला, पायराइट, यूरेनियम जो है भारत में जो है झारखंड जो है भारत में मात्र एकमात्र राज्य उत्पादन जो है करने वाला कोकिंग कोयला है, पायराइट, यूरेनियम, ठीक है। इन सब खनिजों का देखिए एकमात्र उत्पादन होता है सिर्फ झारखंड में। अगला क्वेश्चन देखिए, मयूराक्षी नदी डैश से जो है प्रभावित होती है। मयूराक्षी नदी डैश से प्रभावित होती है, आपको बताना है। देखिए इसका सही आंसर होगा सो मयूराक्षी नदी जो है डैश से प्रभावित होती है। इसका देखिए त्रिकुट पहाड़ जो है आप लोग का राइट आंसर होगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा त्रिकुट पहाड़ देखिए आप लोग का जो है इसमें सही आंसर होगा, ठीक है। मयूराक्षी नदी दोस्तों कहाँ से प्रभावित होती है, तो दोस्तों देखिए इसका सही आंसर होगा त्रिकुट पहाड़ देखिए आप लोग का जो है इसमें राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए कुछ इस तरह, निम्नलिखित में से देखिए कौन सी जो है कला झारखंड की है, आपको बताना है। देखिए इसका जो है सही आंसर होगा देखिए जदोपटिया आप लोग का देखिए इसमें जो है राइट आंसर है। कौन सी कला देखिए झारखंड की है, तो देखिए जदोपटिया आप लोग का जो है इसमें राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ललिता प्रसाद विद्यार्थी के देखिए वर्गीकरण के अनुसार कौन सी जो है जनजाति स्थानांतरण कृषि करती है, ठीक है। देखिए ललिता ललिता प्रसाद विद्यार्थी के वर्गीकरण के अनुसार कौन सी जनजाति स्थानांतरण कृषि करती है, तो देखिए इसका सही आंसर होगा सोराय पहाड़ी आप लोग का देखिए इसमें जो है राइट राइट आंसर होगा, ठीक है। सोरा पहाड़ी आप लोग का जो है इसमें राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, जनगणना 2011 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति का देखिए लिंगानुपात राष्ट्रीय औसत से देखिए नीचे है। देखिए इसका सही आंसर होगा लोहर देखिए लोहरा खरवार देखिए आप लोग का जो इसमें राइट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन देखिए, हंसदा सोरेन मुर्मू बसरा निम्नलिखित में से देखिए किस जनजाति से संबंधित है। देखिए इसका सही आंसर होगा सो संथाल आप लोग का जो इसमें राइट आंसर होगा, ठीक है। हंसदा सोरेन मुर्मू बसरा देखिए कौन जनजाति से संबंधित है, देखिए संथाल देखिए इसका जो है राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, दीपिका कुमारी को किस वर्ष अर्जुन पुरस्कार से देखिए सम्मानित किया गया था।
देखिए 2012 दोस्तों इसका जो है आप लोग का राइट आंसर होगा, ठीक है। 2012 दीपिका कुमारी को जो है कब देखिए अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, तो 2012 दोस्तों इसका जो आप लोग का देखिए राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, शैलेश कुमार बंदोपाध्याय को किस क्षेत्र में देखिए पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था? देखिए इसका सही आंसर होगा चिकित्सा और सार्वजनिक स्वास्थ्य, देखिए इसका जो आप लोग का राइट आंसर होगा, ठीक है। शैलेश कुमार बंदोपाध्याय को चिकित्सा और सार्वजनिक स्वास्थ्य में जो है पद्म भूषण से देखिए सम्मानित किया गया था। दोस्तों अगला क्वेश्चन है देखिए, सिद्धू मुर्मू और कान्हू मुर्मू डैश के नेता थे। देखिए इसका सही आंसर होगा सो ए नंबर, जो कि संथाल विद्रोह के नेता थे, ठीक है। ध्यान रखिएगा सिद्धू मुर्मू कान्हू मुर्मू जो है संथाल विद्रोह के नेता थे। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से देखिए कौन सा जो है त्यौहार अविवाहित आदिवासी लड़कियों द्वारा जो है मनाया जाता है, ठीक है। कौन सा त्यौहार दोस्तों आदिवासी लड़कियों द्वारा जो है अविवाहित आदिवासी लड़कियों द्वारा जो है मनाया जाता है? देखिए इसका सही आंसर होगा दोस्तों जो कि सी नंबर, जो कि जावा देखिए आप लोग का जो है इसमें राइट आंसर होगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, झारखंड राज्य दोस्तों जेपी आंदोलनकारियों को पेंशन देने वाला भारत का कौन से जो है नंबर का राज्य है? झारखंड राज्य जो है जेपी आंदोलनकारियों को पेंशन देने वाला भारत का कौन सा देखिए राज्य है, आपको बताना है। इसका सही आंसर होगा दोस्तों ध्यान रखिएगा सी नंबर, जो कि दूसरे देखिए आप लोग का जो है राइट आंसर होगा, ठीक है। दूसरा राज्य है जेपी आंदोलनकारियों को जो है पेंशन देने वाला भारत का देखिए दूसरा राज्य है। कितने पंचों का देखिए कितने पंचों का चुनाव ग्राम सभा के सदस्य द्वारा जो है किया जाता है, ठीक है। तो ये अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कितने पंचों का चुनाव ग्राम सभा के सदस्यों द्वारा जो है किया जाता है? देखिए इसका सही आंसर होगा दोस्तों सी नंबर, जो कि आठ देखिए आप लोग का जो इसमें राइट आंसर होगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन देखिए, झारखंड में किस जनजाति में श्रद्धा संस्कार को कमावत कहा जाता है? झारखंड के किस जनजाति में श्रद्धा संस्कार को कमावत कहा जाता है? देखिए इसका सही आंसर होगा आप लोग का ए नंबर, जो कि भूमिज देखिए आप लोग का जो इसमें राइट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन देखिए, किस जनजाति में देखिए बांस को बांस को ही देखिए अपना मूल केंद्र मानकर अर्थव्यवस्था का देखिए आधार चुन लिया है? देखिए इसका सही आंसर होगा डी नंबर, डी नंबर दोस्तों जो कि महाली देखिए आप लोग का जो है राइट आंसर होगा, ठीक है, महाली। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अनुसूचित जनजातियों के देखिए कल्याण को बढ़ावा देने के लिए संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णन किया गया है? देखिए इसका सही आंसर होगा सी नंबर, जो कि दो सौ पचहत्तर देखिए आप लोग का जो है राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, झारखंड के देखिए सबसे लंबे समय तक सेवा देने वाले मुख्यमंत्री कौन है?
तो दोस्तों देखिए इसका आप लोग का सही आंसर क्या होगा। देखिए ऐसे तो अर्जुन मुंडा है दोस्तों, ठीक है, अर्जुन मुंडा देखिए अभी आ, ऐसे हैं। और अभी देखिए हेमंत सोरेन का क्या होता है अभी, अभी तो हमको लग रहा है सबसे लंबे, देखिए अर्जुन मुंडा इसमें जो आप लोग का राइट आंसर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए झारखंड में देखिए दो, देखिए दोस्तों ये ध्यान रखिएगा, ये जो क्वेश्चन आप लोग का 2017 के अनुसार सेटअप किया गया है, तो ध्यान रखिएगा अर्जुन मुंडा उस टाइम आप लोग का देखिए इसका आंसर आप लोग का जो है सही आंसर होता है। अगला क्वेश्चन देखिए झारखंड में राज्यसभा में देखिए कितने सीटें हैं आपको बताना है दोस्तों, ठीक है। झारखंड में जो है राज्यसभा में कितने सीटें हैं झारखंड आप लोग को बताना है झारखंड से। देखिए इसका सही आंसर होगा डी नंबर, जो कि छः आप लोग का देखिए इसमें जो है आप लोग का राइट आंसर होगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन देखिए झारखंड में राज्यसभा से कितने सीटें हैं, तो देखिए छः आप लोग का सही आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए झारखंड ज्ञानोदय योजना का उद्देश्य क्या उपलब्ध करवाना है। झारखंड ज्ञानोदय योजना का उद्देश्य क्या उपलब्ध करवाना है आपको बताना है। देखिए इसका सही आंसर होगा दोस्तों ए नंबर, जो कि देखिए स्कूली शिक्षकों के लिए देखिए मुफ्त टैबलेट आप लोग का जो इसमें राइट आंसर होगा, ठीक है। स्कूली शिक्षकों के लिए मुफ्त टैबलेट इसमें जो है सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए भारत का देखिए सबसे बड़ा विस्फोटक कारखाना आपको बताना है। देखिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा सो, जो कि डी नंबर देखिए इसका जो है सही आंसर होगा गोमियो, देखिए आप लोग का जो इसमें राइट आंसर होगा, ठीक है, गोमियो। आइए दोस्तों अगले क्वेश्चन हम लोग यहाँ पर देखते हैं। झारखंड की देखिए पहली महिला कैबिनेट मंत्री कौन थी आपको बताना है। झारखंड की देखिए पहली महिला कैबिनेट मंत्री का नाम बताना है आपको। ए नंबर देखिए आप लोग का सही आंसर होगा जो कि जोबा मांझी देखिए आप लोग का जो इसमें राइट आंसर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए तिलका मांझी ने देखिए आदिवासी विद्रोह को नेतृत्व किया और ब्रिटिश सेना के प्रमुख को जो है घायल करने में कामयाब रहा। वर्ष 1785 में तिलका मांझी को किस शहर में फांसी पर जो है लटका दिया गया था? देखिए इसका सही आंसर क्या होगा, और यहाँ पर देखिए ए नंबर आप लोग का जो है इसमें राइट आंसर होगा, जो कि भागलपुर देखिए इसमें जो है आप लोग का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए हिरनी झरना कहाँ पर है आपको बताना है दोस्तों। देखिए इसका सही आंसर होगा आप लोग का ए नंबर, जो कि पूर्वी सिंहभूम आप लोग का जो है इसमें सही आंसर होगा। हिरनी झरना जो आप लोग का पूर्वी सिंहभूम में है। आगे क्वेश्चन देखिए झारखंड की उपराजधानी क्या है आपको बताना है। देखिए सो ध्यान रखिए आप लोग, दुमका देखिए आप लोग का ऑप्शन देना चाहिए था, लेकिन ऑप्शन देखिए आप लोग का नहीं है, ठीक है। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन यहाँ पर देखिए क्षेत्र के अनुसार जो है झारखंड का सबसे बड़ा जिला कौन है आपको बताना है। क्षेत्र के अनुसार झारखंड का जो है सबसे बड़ा जिला आपको बताना है।
देखिए इसका सही आंसर आप लोग का क्या होगा, ध्यान रखिएगा सी नंबर जो कि पश्चिमी सिंहभूम आप लोग का जो है राइट आंसर होगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा इसका पश्चिमी सिंहभूम। अगला क्वेश्चन देखिए 2011 की जनगणना के अनुसार झारखंड में साक्षरता दर आपको बताना है। देखिए इसका सही आंसर होगा ए नंबर जो कि 66.41 देखिए आप लोग का जो इसमें राइट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन देखिए 2011 के अनुसार जो है झारखंड का साक्षरता दर आप लोग को जो हम बता चुके हैं। आइए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखिए, झारखंड में मान्यता प्राप्त जनजातियों की कुल संख्या क्या है? मान्यता प्राप्त जनजातियों की कुल संख्या बताना आपको। देखिए 32 देखिए आप लोग का जो इसमें सही आंसर होगा, ठीक है, यानी ऑप्शन सी आप लोग का इसमें राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, आदिवासी क्षेत्र में खेती मुख्य रूप, रूप है आप लोग को बताना है। देखिए आदिवासी क्षेत्र में खेती मुख्य रूप से डैश है आपको बताना है। देखिए सी नंबर आप लोग का इसमें जो है सही आंसर होगा, शुष्क भूमि की खेती आप लोग का जो इसमें राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, और ये देखिए अंतिम क्वेश्चन है, स्वर्णरेखा नदी का उद्गम स्थान आपको देखिए बताना है। ए नंबर आप लोग का जो इसमें सही आंसर होगा, जो कि छोटा नागपुर पठार आप लोग का जो इसमें राइट आंसर होगा। तो चलिए इसमें धन्यवाद।